एक तो आप छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट मत किया करो, छोटी छोटी बातों पर एक short temper मत हो जाया करो। जो short temper वाले आदमी होते हैं ना, क्या होता है, छोटी सी बात हो गई, ये तूने क्यों किया, ऐसे क्यों किया, वैसे क्यों किया। ऐसा मत करो यार। ऐसा करने से क्या होगा, आपका ही टाइम वेस्ट होगा। और जब आप छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट करोगे ना, तो वो बात आपकी माइंड में घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, घूमती रहेगी। आपका माइंड एकाग्र नहीं होगा, और जब माइंड एकाग्र नहीं होगा तो आप किसी काम पर फोकस कैसे करोगे। ये short temper वाले लोग हैं ना, कैसे होते हैं पता है आपको? माचिस की तीली जैसे होते हैं। थोड़ी सी इनको कोई बात कह दो या इनके अनुरूप कोई काम नहीं हो तो ये सुलग उठते हैं। ऐसे लोग क्या है कि माचिस की तीली जैसे होते हैं। तो लाइफ में यार कभी माचिस की तीली जैसे मत बनो। हर कोई आए आपको सुलगा के चला जाए, आप छोटी छोटी बात पर यह कैसे हो गया, वो कैसे हो गया, ऐसे नहीं होना चाहिए, वैसे नहीं होना चाहिए। अरे यार ऐसा मत करो। short temper हर बात पर रिएक्ट करना बंद करो। बनना हो तो एक सरोवर के जैसा बनो कि उसमें अगर अंगारा गिरता है ना तो वो भी शांत हो जाता है। सामने वाला व्यक्ति आ रहा है, बड़े गुस्से से आ रहा है, और आप भी रिएक्ट करोगे तो क्या होगा, गुत्तम गुत्ता होगा कि नहीं होगा। लेकिन अगर आप शांत हो, आप इग्नोर करने वाले हो, सामने वाला व्यक्ति आ रहा है गुस्से से, आप अगर थोड़ा प्रेम से बात करोगे, प्यार से बात करोगे, वो सामने वाला भी ठंडा पड़ जाएगा, वो भी रिएक्ट करना बंद हो जाएगा। इसलिए यार छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट करना बंद कर दो। short temper होना आपकी पर्सनालिटी के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। आपका टाइम वेस्ट होगा और आप अपने टारगेट के लिए लक्ष्य अचीव नहीं कर पाओगे। ऑफिस में, परिवार में, घर पे कहीं पे भी बात होती है, हर बात पे रिएक्ट कर कर जाते हो और सामने वाला आपको कुछ बोल जाता है, फिर उसी बात को लेकर दिन भर और रात में सोते वक्त भी वही बात गौर करती रहती है, और उसने मेरे को ऐसा क्यों कहा, उसने मेरे को ऐसा क्यों कहा, बस आपके दिमाग में यही बात घूमती रहती, आप अपने काम पर फोकस नहीं कर पाते। अगर उसी छोटी बात को आप इग्नोर कर लेते, आप रिएक्ट नहीं करते, तो बात बढ़ती नहीं, बात बढ़ती नहीं तो आगे नहीं जाती और आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, आपका माइंड डिस्टर्ब नहीं होता, आप अपने कार्य पर फोकस कर रहे होते। इसलिए अगर आपको अपना माइंड फोकस करना है, एकाग्र रहना है, अपना टाइम वेस्ट करने से बचना है, तो छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट करना बंद कर देना। अगर आपका भी बिहेवियर short temper वाला है तो उसको डिक्रीज कर देना, ये आदत मिटा देना। छोटी छोटी बात पर जो रिएक्ट करते हैं ना, वो माचिस की तीली जैसे होते हैं, थोड़ी सी घर्षण की सुलग उठते हैं। ऐसा मत करना, आपका टाइम वेस्ट होगा, आप अपना माइंड एकाग्र नहीं कर पाओगे।